हाई फ्रेंज असलाम अलेकुम कैसे हैं आप सब आप सब ठीक होंगे आप सब की दुआ से अलहम दुलिल्ला हम सभी ठीक है तो फ्रेंज जैसे के बॉंबे में गर्मी ती ही अब तो कश्मीर में भी बहुत गर्मी हो रही है तो हमने सोचा कुछ समर स्पेशल को ड्रिंक जो मार्केट में अवेलेबल है और बच्चे उसे बहुत ही पसंद काते हैं बच्चे तो क्या हम बड़े भी उसके दीवाने हैं बट आज हम वही ड्रिंक बनाएंगे घर में वह भी बिना किसी प्रिजर्वेटिव के और टेस्ट एक्जाक्ली दसेव तो चलिए फ्रेंस ब तो मैंगो फ्रूटी बनाने के लिए मैंने यहां पर तीन आम ली हूँ यह रेसिपी बनाने के लिए जो है हमें दो आम की जरूरत है और एक केरी लेनी है पर दो मीठे आम होने चाहिए और एक खटे केरी होनी चाहिए बट यहां मेरी जो यह आम है यह है खटे मीठे आम त करेंगे तो उसके लिए सबसे पहले हम जो इसके स्कीन है इसे रिमूव कर लेते हैं थोड़ा सा इस तरह से उसके बाद हम इसे इस तरह से कट करेंगे आप देख सकते कलर से पता चलता है कि आम मीठे नहीं है इसलिए मैंने तीन लिए आप रेश्यो याद रखिए दो आम के इन के लिए एक कैरी तो इस तरह से पहले हम अंदर से कट लेंगे यह प्रोस अबहुत ही मज़दार लगता है बहुत ही अच्छा लगता है । अब हम स्पून की हिल्प से इसका सारा पल्प जो है वह निकाल लेंगे इस तरह से और इसे डिरेकली हम मिक्सी जार में डाल देते हैं और इसी तरह हम बागी के मैंगोस को भी हम पल्प निकाल लेते हैं प्रेंट्स I'm ray recipe देखने के बाद आप लोग ए रैसीपि जरूर ट्राल करेंगे विदाउट अव rhmin इतना बड़्या सा ज्यूस घर में भभशा ही बन जाता है और आप लोग यह recipe देखने के बाद अपने बच्छों को समर में ये फ्रेश जूस जरूर देंगे तो फ्रेंट्स और एक ट्रिक है मैं आपको बताती हूँ जो आप पीलर से इसका स्किन रिमूव कर सकते हैं इस तरह से ये देखिए पुरी स्किन जो है हमने रिमूव कर दिये फिर इसके बाद इसे वर्टिकली और होरिजन्टली इस तरह से कट कर देजिए इस तरह से अब इसे इस तरह से अब कट कर लीची देखिए बिलकुल जैसे मार्केट में बाहर जो फ्रूट जूस वाले करते हैं बस उसे स्टाल में हमने इसे कट किया है बहुत मज़ा आता है ये कटिंग प्रोसिजर में और इसे भी हम डाल देते हैं मिक्सी जार में तो देखिए हमने सारा पल्प जो है मैंगो का निकाल लिया है यहां मैं अड़ कर रही हूँ हाफ कप शुगर शुगर जो है आप जो मैंगो आपने लिये है उसकी जो मिठा से उसकी अकॉर्डिंग आप एज़स्ट कर सकते हैं यहां जो है खटे मिठे है इसलिए मैंने तो बस mixer को कर देंगे stop और देखते हैं इसे open करके देखिए कितना smooth सा texture है इसका बस इसी तरह से हमें ये mango की puri type हमें बनानी है इस तरह से अब देख सकते हैं अब इस puri को हमें non-stick pan में transfer कर लेंगे यहां हमने सारा का सारा pulp निकाल लिया है pan में अब हम half cup water लेंगे और थोड़ा सा मिक्सर में डाल के जो मिक्सर में लगा हुआ है हम इसे निकाल लेते हैं और इस पानी को हम add करते हैं हमारे जो pan में हमने pulp निकाला है उसमें अब pan को रखेंगे हम store पे और हम इसे अच्छे से mix कर लेना है यह जो पानी है और pulp है इसे पहले अच्छे से mix कर लीजिए यह देखिए अच्छे से mix हो गया है अब हम इसे 4-5 minutes तक cook करना है जब तक कि यह जो puri है इसका color translucent नहीं हो जाता देखिए 4-5 minutes होने आये है अब देखिए अब देख सकते हैं यह थोड़ा सा translucent होता जा रहा है देखिए इस तरह से अब देख सकते हैं किस तरह से यह translucent हो गया है बस इसे stage पर हमें gas का flame कर देंगे off और अब हम इसे transfer करेंगे एक bowl में लेकिन उसके पहले इसे हम किसी strainer की मदब से इसे हम चान लेंगे ऐसे तो इसे ज़रूरत नहीं है बट फिर भी जो बाजार का जो drink है उसकी जो texture है उसे match करने के लिए यह procedure करना ज़रूरी है तो आप इसे तरह से चान लेजे तक अगर को कोई जैसे कभी-कभी आम में होता है जो ball type होते हैं तो वैसा कुछ है तो वो इसमें निकल जाएगा तो इस तरह से आप इसे अच्छे से strain कर लीजे अच्छे से इसका pulp जो है remove कर लीजे यह देखिए थोड़ी-थोड़े से lumps थे तो वो हमने remove कर लिए है तो यह हमारा lumps free जो पानी ऐड़ किया इसीक आप से measure किया है पहले मैंने इसमें आदर कप एड़ किया था अब इसमें 2 Bowl कप एड़ कर रही हूं तो पानी आप थोड़ा थोड़ा करके है आड़ कीजीए इसमें तो पानी को भी जो है हमhai स्ट्रेनर से ही आड़ करें के ताकि और भी इसमें अगर आप इसी तरह से रखेंगे तो यह माजा बन जाएगा माजा ड्रिंक जो होता है उसी तरह से इसका टेस्ट आएगा तो मुझे इसे फूर्टी की तरह बनाना है इसके में थोड़ा सा पानी और आड करूंगी तो मैंने यहां लगभग दो कप पानी आड किया है अब देख सकते हैं इसकी कंसिस्टनसी एकदम फूर्टी जैसे हुई है ट्रांस्पेरेंट जैसे बजार में मिलती है फूर्टी उसी तरह से और इसका टेस्ट एकदम बैस था शकर भी अच्छे से थी इसमें और पॉफेक् यह मैंगो फूर्टी हमारी रेडी है जो लोग 90's के हैं उन्हें पता होगा एक एड आती थी मैंगो फूर्टी फ्रेश और जूसी तो कौन-कौन यहां 90's का है और यह वीडियो देख रहा है प्लीज कॉमेंट करके जरूर बताना तो चलिए हम जूस को ग्लासेज में पूर करके रख देते हैं ताकि बच्चे जब स्कूल से आए तो हम उने सर्फ कर सके और आप लोग भी बिलकुल देर मत कीजिए जाए मार्केट और मैंगो ले आएए और अगर हो सके तो केरी जरूर लाना केरी से इसमें बहुत ही अच रेडी किया है विदाउट एनी प्रेजरवेटिव जो की हेल्थ के लिए भी बहुत जादा अच्छा है एनरजेटिक फील करेंगे आप जब आप इसे लेंगे तो देखे बच्चे आ गए स्कूल से तो सना सना की हलाब देखो बिचारी गर्मी में सना हमारी थक गई है सना बैठो नीचे ते देखे सना थक गए हो ममा ने क्या बनाया है देखो प्रूटी किस को पसंद है मुझको असना को भी है ना चलो प्रिज में चिल करके ही सर्फ कीजिए खुल थे में रूटी अप्रिकार रूटी पिके जितना दिमाग थंडा मी घृता है उससे कहीं को नहीं जा। पर बहुता हो बहुता है। अपने गड़ा बनाना मेद्ट भी पर गड़ाई। पहें जल्दि प्रूटी है। अच्छी लगई प्रूटी। है ना ? यह पीटर पीटर आपके... आपके दाथ पर कीले लगता है कि आदिल पीया आपने मज़ा आया तो चलो अभी सब लोग अपने अपने सब लोग चेंज करो फटा-फट ठीक है फिर हम खाना खाते हैं अरे ये देखो आदिल बॉस हां ममा के चेश में लगाते हो ये मत लगाओ आके खराब हो जाएगी निकालो बस ट्वेल तक या आता है आपको अपने क्या पड़े नना अचा नना जूस पी रही हो बहुत ही रिफ्रेशिंग है फ्रेंट्स जैसे मार्केट में फ्रूटी मिलती है बिलकुल एक्जैक्टली उननीस बीस भी नहीं है बहुत सिमिलार है बहुत अच्छी है आप लोग जरूर इसे घर में ट्राय कीजिए अच्छे से बन जाएगी और कोई प्रेजर्वेटिव बच्चों के लिए भी है और देखें सना को भी बहुत अच्छा लगा बच्चे खुश हो गए आपसे मिलेगी है ना सना ठीक है चलो तो चलिए अब हमारी ड्रिंक एंज्डॉय करते हैं और व्लोग को भी यहीं एंड करते हैं और मिलते हैं आपसे अगले व्लोग में एक शीज़ी रेषिपिके साथ तब तक के लिए आलाहाफिस बाई टेकरण बाइच के लिए यह व्लोग को